हेलो फ्रेंड्स, मैं tannu शर्मा और मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी Lemon Rice. दोस्तों, ये बनने में, बनने के बाद बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। ट्रेन के लिए बहुत अच्छा है। अगर आप ट्रेन में जा रहे हैं और आपको समझ नहीं आ रहा है कि क्या बनाऊं फटाफट से, तो आप इस Lemon Rice को बना के लेके जा सकते हैं। इसे बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं और ये बहुत सुपाच्य होता है। और अगर आपके घर में bachehuyechawal हैं और उन चावलों का क्या करना है ये अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है। ये बैचलर लोगों के लिए स्पेशली बहुत अच्छा है जो अकेले रहते हैं और उन्हें समझ में नहीं आता है कि क्या बनाऊं और भूख लगी रहती है, तो इसको वो ट्राई ज़रूर करें। तो आइए मैं बताती हूँ कि मैंने इसे कैसे बनाया है। तो यहाँ पे मैंने धनिया के पत्ते ले लिए हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे एक नींबू लूँगी। अगर आपको ज़्यादा खट्टा पसंद है तो आप दो नींबू ले सकते हैं। एक टमाटर लिया है मैंने, पांच मैंने मिर्च लिए हैं, थोड़े से करी पत्ते लिए हैं और एक छोटा प्याज लिया है मैंने। उसके बाद मैंने यहाँ chana daal आधा कप पहले दो घंटे पहले भिगा के छोड़ दिया था। अब ये फूल चुका है अच्छे से। चूँकि ये South Indiandish है तो इसमें Hing तो लगेगा, तो यहाँ पे मैंने Hing लिया है, नमक लिया है और उसके बाद मैंने हल्दी ली है। बाकी मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से चॉप कर लिया है, धनिया टमाटर सभी चीज़ों को, और नींबू का रस भी मैंने निकाल के रख लिया है। और मैंने चावल पहले ही बनने रख दिए थे, तो यहाँ पे मेरा चावल भी बन के रेडी हो चुका है। तो आइए इसका प्रोसेस जानते हैं। यहाँ पे मैंने कढ़ाई गैस पे रख दी है और अब इसमें ऑयल डालूंगी। ऑयल यहाँ मेरा गर्म हो रहा है। ऑयल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें मैं आधा टीस्पून के करीब राई को डाल दूँगी और फिर उसको अच्छे से चटकने दूंगी। उसके बाद मैं आधा टीस्पून इसमें जीरा ऐड कर दूंगी और जीरे को भी अच्छे से चटकने दूंगी। उसके बाद मैं इसमें मिर्च डाल दूंगी, हरी मिर्च। मैंने खड़ी खड़ी हरी मिर्च डाली है क्योंकि ये बच्चों के लिए है तो उन्हें तीखा ना लगे, इसलिए मैंने बीच से ही कट किया है। उसके बाद मैं इसमें प्याज और कड़ी पत्ते को ऐड कर दूंगी और अच्छे से इसको चलाते हुए मिक्स करूंगी। इसको मिक्स करने के बाद मैं इसमें chana daal डाल दूंगी ताकि मेरा प्याज भी फ्राई हो और chana daal है वो भी पकते रहे। तो chana daal डालने के बाद मैं इसको अच्छे से मिक्स करूंगी। मिक्स करूंगी। यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। बहुत अच्छे से मिक्स करने के बाद हमारा दाल चूँकि थोड़ा पक जाए तो मीडियम फ्लेम पे आप इसको ढक के पकने के लिए छोड़ दें दो मिनट के लिए। तो यहाँ मीडियम फ्लेम पे मैंने दो मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दिया है। दो मिनट बाद मैं ढक्कन हटा के देखूंगी और इसको अच्छे से चलाऊंगी। तो देखिए ये हमारा फ्राई हो रहा है दाल। अब यहाँ पे मैं टमाटर को ऐड करूँगी क्योंकि हमारा टमाटर भी अच्छे से पकना चाहिए, उसको भी गल जाना चाहिए। तो यहाँ पे मैं जो वन टमाटर लिया था उसको कट करके और इसमें ऐड कर दिया है। ऐड करने के बाद मैं इसे मिक्स करूँगी और हमारा टमाटर अच्छे से नरम हो जाए इसके लिए मैं इसमें आधा चम्मच नमक डालूँगी। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच नमक को ऐड कर दिया है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद मीडियम फ्लेम पे ही इसको दो मिनट के लिए और ढक के पकने के लिए छोड़ दे।
दो मिनट बाद मैं यहाँ ढक्कन हटा के देखूँगी और फिर अच्छे से इसको चला लूँगी। आप बीच बीच में भी चला के देखते रहें, दाल जो है वो जलना नहीं चाहिए बिल्कुल भी। तो यहाँ पे मैंने चला के देख लिया है, मेरा अच्छे से पक रहा है। उसके बाद मैं यहाँ चुटकी भर Hing को ऐड कर दूँगी। Hing ऐड करने के बाद, डालने के बाद मैं अच्छे से इसको मिक्स करूँगी। यहाँ पे देखिए मैंने अच्छे से यहाँ मिक्स कर लिया है और दाल हमारा पक जाए इसके लिए मैं आधा कप इसमें पानी को ऐड कर दूँगी और हाई फ्लेम पे इसको ढक के पकने के लिए छोड़ दूँगी। तो दो मिनट बाद मेरा पानी सूख गया है और मेरा दाल भी पक गया होगा। तो यहाँ देखिए हम चेक करते हैं हमारा दाल पका है कि नहीं। तो यहाँ पहले हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद दाल को हल्के से प्रेस करके देखेंगे। तो ये देखिए मेरा दाल जो है वो पक गया है। पक जाने के बाद इसमें हम एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालेंगे जो मैंने वीडियो में मेंशन नहीं किया है पहले। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच चीनी डाला है, हल्दी पाउडर डाला है। हल्दी पाउडर डालने के बाद इसमें जो बाकी का बचा हुआ हमारा जो नमक है उसको भी हम यहीं पे ऐड कर लेंगे। तो नमक हमने पहले डाला है, ये ध्यान में रखते हुए हमें नमक को उसी अनुसार डालना है। फिर इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम जो पके हुए हमारे चावल हैं या जो bachehuyechawal होंगे उसको इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं चावल को ऐड कर रही हूँ। अगर आप नींबू की जगह इमली का रस यूज कर रहे हैं तो चावल डालने से पहले ही इमली का रस डाल दें। तो यहाँ पे देखिए चावल को मैंने डाल दिया है। अब इसको अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद जो हमारा नींबू का रस है उसे मैं ऐड कर लूँगी। मुझे ज़्यादा खट्टा नहीं चाहिए इसलिए मैंने एक ही नींबू का रस लिया है। आपको ज़्यादा चाहिए तो आप दो भी ले सकते हैं। फिर मैं कटे हुए धनिए के पत्ते इसमें ऐड कर दूँगी और इसको धीरे-धीरे चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो ये देखिए हमारा lemon rice बन के रेडी है। ये बहुत टेस्टी होता है। मेरे चैनल को लाइक ज़रूर करिए।